आज मेरी दादी माँ ने बोला कि बिस्किट के ऊपर दूध और Coffee डाल दो, तुम कभी भी बाहर का खाना नहीं खाओगे। ये रेसिपी इतनी ज़्यादा मज़ेदार होगी कि तुम बाहर जाकर महँगी महँगी रेसिपी खाते हो ना, वो कभी भी नहीं खाओगे।
महँगी तो
मैंने भी बोल दिया, चलो दादी अच्छा है, हमारे पैसे भी बचेंगे। तो दादी माँ ने बोला कि चलो मैं तुम्हें पूरी रेसिपी बताती हूँ। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें घर पर ही रखे Biscuits का इस्तेमाल करना है और इनको कुछ इस तरीके से खोल लेना है। लगभग दो पैकेट के बिस्किट की हमें ज़रूरत पड़ेगी, जो घर पर हमारे किचन में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसको एक प्लेट में निकालने के बाद में अब जो है हमें एक कढ़ाई लेनी है और उस कढ़ाई में हमें इन Biscuits को डाल देना है। और इसी के साथ में अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध और Coffee. दूध और Coffee जैसे ही ऊपर डालेंगे, ये रेसिपी जो है वो बहुत ही डिलीशियस बनेगी। इस रेसिपी को बनाने में ना ही ज़्यादा टाइम लगेगा और ना ही ज़्यादा पैसे लगेंगे। घर पर ही रखे कुछ ही सामान से ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। लगभग एक चम्मच के करीब हमें Coffee डालनी है और साथ ही साथ इसमें लगभग एक गिलास के करीब दूध का इस्तेमाल करना है। और इसके बाद में जो है हम इसको हल्का सा गर्म कर लेंगे, यानी कि ये जो ठंडा दूध हमने डाला है इसको हल्का सा गर्म करना है ताकि ये जो बिस्किट है वो जाते ही दूध में अच्छे से आ, मेल्ट हो जाए। और यहाँ पर हुआ भी कुछ ऐसा ही, जैसे ही हमने गैस की फ्लेम को ऑन किया ये जो बिस्किट है वो अच्छे से मेल्ट होना शुरू भी हो गए हैं। तो यहाँ पर हमें करछी को इसी तरीके से चलाते रहना है और इसी के साथ में अब यहाँ पर जाएगी थोड़ी सी ये जो चीनी है मोटी वाली वो, अगर आप चाहे तो यहाँ पर जो है पीसी हुई चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप चीनी नहीं डालोगे तो ये आपको कुछ फीका फीका लगेगा, जो कि खाने का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा। तो यहाँ पर मेरे कहने पर आप थोड़ी सी चीनी का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ पर चीनी भी अच्छे से यहाँ पर मिक्स हो गई है और इसी के साथ में अब थोड़ा सा जो दूध है हम और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मेरी दादी का कहना है कि इस तरीके से धीरे धीरे करके दूध अगर हम डालेंगे तो ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। जितनी आपको क्वांटिटी में दूध डालना है आप डाल दीजिए, लेकिन थोड़ी ही क्वांटिटी में थोड़ा थोड़ा करके ही डालिए। उससे क्या होगा कि आपको आइडिया रहेगा कि ना तो हमें इसको ज़्यादा मतलब पतला करना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा करना है। लेकिन आप देख सकते हैं कि गैस की फ्लेम को तो हमने बंद कर दिया है, लेकिन अभी भी इसमें लम्स है। इन लम्स को पूरे तरीके से ख़त्म करने के लिए आपको एक चीज़ करनी होगी, इसको जो है एक बाउल में निकालना होगा और उसके बाद में ही हम आगे की पूरी प्रक्रिया करेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दूध और ऐड कर दिया है और इसको जो है कुछ इस तरीके से हम विस्कर की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जितने भी लम्स है वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पर हम इस विस्कर की मदद से लम्स ख़त्म कर रहे हैं। तब तक आप हमें कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये हमारा प्यारा सा वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं ताकि हम आपका thanks कर सके। पिछला thanks जाता है भानु जी को, लुधियाना से और नीता जी को जाता है दिल्ली से। तो आप भी प्यारे प्यारे से कमेंट कर दीजिए ताकि आपका नाम भी हम अपने अगले वीडियो में ले सकें। सारे के सारे लम्स ख़त्म हो चुके हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग सोडा और साथ ही साथ थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग पाउडर। अगर आपके पास में ये दोनों ना हो तो आप थोड़ा सा यहाँ पर इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी चलेगा। तो यहाँ पर सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो गई है, ये देखिए। और इसके बाद में हम इस विस्कर को तो हटा देंगे और यहाँ पर जो है थोड़ा सा डालेंगे ऑयल। ऑलिव ऑयल का ही मैंने इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो यहाँ पर जो है देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। लगभग दो चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया है। फिर से विस्कर की मदद से हम इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दरअसल यहाँ पर जो है दादी माँ ऑयल डालना भूल गई थी, तो हमने सोचा कि थोड़ा सा बाद में ही डाल दिया जाए। अगर आप चाहे तो पहले भी इसमें जो है ये ऑयल है वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हमने ले ली है चार कटोरियाँ और उन कटोरियों में हमने ऑलिव ऑयल फिर से ले लिया है और ब्रश की मदद से क्या करना है, इन चारों कटोरियों में जो है ये ऑयलिंग कर देनी है। इस ब्रश की मदद से पूरे कटोरियों पे अच्छे से ऑयलिंग करने के बाद में अब दूसरी तरफ हमने यहाँ पर पानी को जो है पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। अब एक एक करके हमें ये सारी कटोरी जो है रख देनी है इस पानी में। अब आप सोच रहे होंगे कि भला आप क्या करना है, तो चलिए वो भी बता देते हैं। तो यहाँ पर ये जो हमने बिस्किट का बैटर तैयार किया था वो इन कटोरी में हमें डाल देना है, ये देखिए। और जब ये रेसिपी दोस्तों बनकर तैयार होगी तो आप यकीन ही नहीं करोगे कि ये इतनी अच्छी रेसिपी है कि हम अक्सर इन्हें मार्केट से ख़रीदते थे, लेकिन आप देख सकते हैं कि घर पर आप इसे कुछ ही समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। दादी माँ बोलती है कि हम अक्सर पहले के टाइम पे इसी तरीके से बिस्किट से ये रेसिपी बनाते थे और बाहर की चीज़ें पहले पहले के ज़माने में बता रही थी दादी माँ कि इतनी नहीं होती थी, घर पर जो चीज़ बन जाए बस वही होती थी और हम तो उसी से गुजारा कर लेते थे। तो यहाँ पर आज दादी माँ की ये रेसिपी बहुत ही शानदार लग रही है और बहुत ही अच्छी लग रही है। एक एक करके हमने चारों कटोरियों में जो है ये बैटर डाल दिया। इसके बाद में एक ढक्कन लगाकर हम इसको जो है बंद करके रखेंगे। यहाँ पर ये जो पानी ख़त्म होगा तब तक हम इसको लगाकर ऐसे ही रखेंगे और उसके बाद में जैसे ही ये पानी ख़त्म हो जाए तब हम इसका ढक्कन हटाकर देखेंगे तो आप देखोगे कि किस तरीके से ये जो हमारे बिस्किट के Cake है वो बनकर तैयार हो गए हैं। और ये देखिए कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। बस ये इनको थोड़ा सा आप नॉर्मल होने के लिए रख दीजिए। उसके बाद में एक प्लेट में आप इसको उल्टा कर दीजिए और थोड़ी ही देर बाद में आप देखोगे कि किस तरीके से ये जो कटोरी है वो अपने आप ही इस Cake को छोड़ देगी। और ये देखिए कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है हमारा ये।
आज मेरी
दादी माँ ने बोला कि बिस्किट के ऊपर दूध और Coffee डाल दो, तुम कभी भी बाहर का खाना नहीं खाओगे। ये रेसिपी इतनी ज़्यादा मज़ेदार होगी कि तुम बाहर जाकर जो महँगी महँगी रेसिपी खाते हो ना वो कभी भी नहीं खाओगे।
महँगी तो
मैंने भी बोल दिया चलो दादी अच्छा है, हमारे पैसे भी बचेंगे। तो दादी माँ ने बोला कि चलो मैं तुम्हें पूरी रेसिपी बताती हूँ। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें घर पर ही रखे Biscuits का इस्तेमाल करना है और इनको कुछ इस तरीके से खोल लेना है। लगभग दो पैकेट के बिस्किट की हमें ज़रूरत पड़ेगी, जो घर पर हमारे किचन में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसको एक प्लेट में निकालने के बाद में अब जो है हमें एक कढ़ाई लेनी है और उस कढ़ाई में हमें इन Biscuits को डाल देना है। और इसी के साथ में अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध और Coffee. दूध और Coffee जैसे ही ऊपर डालेंगे ये रेसिपी जो है वो बहुत ही डिलीशियस बनेगी। इस रेसिपी को बनाने में ना ही ज़्यादा टाइम लगेगा और ना ही ज़्यादा पैसे लगेंगे। घर पर ही रखे कुछ ही सामान से ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। लगभग एक चम्मच के करीब हमें Coffee डालनी है और साथ ही साथ इसमें लगभग एक गिलास के करीब दूध का इस्तेमाल करना है। और इसके बाद में जो है हम इसको हल्का सा गर्म कर लेंगे, यानी कि ये जो ठंडा दूध हमने डाला है इसको हल्का सा गर्म करना है ताकि ये जो बिस्किट है वो जाते ही दूध में अच्छे से मेल्ट हो जाए। और यहाँ पर हुआ भी कुछ ऐसा ही, जैसे ही हमने गैस की फ्लेम को ऑन किया ये जो बिस्किट है वो अच्छे से मेल्ट होना शुरू भी हो गए हैं। तो यहाँ पर हमें करछी को इसी तरीके से चलाते रहना है और इसी के साथ में अब यहाँ पर जाएगी थोड़ी सी ये जो चीनी है मोटी वाली वो, अगर आप चाहे तो यहाँ पर जो है पीसी हुई चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आप चीनी नहीं डालोगे तो ये आपको कुछ फीका फीका लगेगा, जो कि खाने का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा। तो यहाँ पर मेरे कहने पर आप थोड़ी सी चीनी का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ पर चीनी भी अच्छे से यहाँ पर मिक्स हो गई है और इसी के साथ में अब थोड़ा सा जो दूध है हम और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मेरी दादी का कहना है कि इस तरीके से धीरे धीरे करके दूध अगर हम डालेंगे तो ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। जितनी आपको क्वांटिटी में दूध डालना है आप डाल दीजिए, लेकिन थोड़ी ही क्वांटिटी में थोड़ा थोड़ा करके ही डालिए। उससे क्या होगा कि आपको आइडिया रहेगा कि ना तो हमें इसको ज़्यादा मतलब पतला करना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा करना है। लेकिन आप देख सकते हैं कि गैस की फ्लेम को तो हमने बंद कर दिया है, लेकिन अभी भी इसमें लम्स है। इन लम्स को पूरे तरीके से ख़त्म करने के लिए आपको एक चीज़ करनी होगी, इसको जो है एक बाउल में निकालना होगा और उसके बाद में ही हम आगे की पूरी प्रक्रिया करेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दूध और ऐड कर दिया है और इसको जो है कुछ इस तरीके से हम विस्कर की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें जितने भी लम्स है वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पर हम इस विस्कर की मदद से लम्स ख़त्म कर रहे हैं। तब तक आप हमें कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये हमारा प्यारा सा वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं ताकि हम आपका thanks कर सके। पिछला thanks जाता है भानु जी को, लुधियाना से और नीता जी को जाता है दिल्ली से। तो आप भी प्यारे प्यारे से कमेंट कर दीजिए ताकि आपका नाम भी हम अपने अगले वीडियो में ले सकें। सारे के सारे लम्स ख़त्म हो चुके हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग सोडा और साथ ही साथ थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग पाउडर। अगर आपके पास में ये दोनों ना हो तो आप थोड़ा सा यहाँ पर इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी चलेगा। तो यहाँ पर सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स हो गई है, ये देखिए। और इसके बाद में हम इस विस्कर को तो हटा देंगे और यहाँ पर जो है थोड़ा सा डालेंगे ऑयल। ऑलिव ऑयल का ही मैंने इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो यहाँ पर जो है देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। लगभग दो चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल किया है। फिर से विस्कर की मदद से हम इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दरअसल यहाँ पर जो है दादी माँ ऑयल डालना भूल गई थी, तो हमने सोचा कि थोड़ा सा बाद में ही डाल दिया जाए। अगर आप चाहे तो पहले भी इसमें जो है ये ऑयल है वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हमने ले ली है चार कटोरियाँ और उन कटोरियों में हमने ऑलिव ऑयल फिर से ले लिया है और ब्रश की मदद से क्या करना है, इन चारों कटोरियों में जो है ये ऑयलिंग कर देनी है। इस ब्रश की मदद से पूरे कटोरियों पे अच्छे से ऑयलिंग करने के बाद में अब दूसरी तरफ हमने यहाँ पर पानी को जो है पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। अब एक एक करके हमें ये सारी कटोरी जो है रख देनी है इस पानी में। अब आप सोच रहे होंगे कि भला आप क्या करना है, तो चलिए वो भी बता देते हैं। तो यहाँ पर ये जो हमने बिस्किट का बैटर तैयार किया था वो इन कटोरी में हमें डाल देना है, ये देखिए। और जब ये रेसिपी दोस्तों बनकर तैयार होगी तो आप यकीन ही नहीं करोगे कि ये इतनी अच्छी रेसिपी है कि हम अक्सर इन्हें मार्केट से ख़रीदते थे, लेकिन आप देख सकते हैं कि घर पर आप इसे कुछ ही समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। दादी माँ बोलती है कि हम अक्सर पहले के टाइम पे इसी तरीके से बिस्किट से ये रेसिपी बनाते थे और बाहर की चीज़ें पहले पहले के ज़माने में बता रही थी दादी माँ कि इतनी नहीं होती थी, घर पर जो चीज़ बन जाए बस वही होती थी और हम तो उसी से गुजारा कर लेते थे। तो यहाँ पर आज दादी माँ की ये रेसिपी बहुत ही शानदार लग रही है और बहुत ही अच्छी लग रही है। एक एक करके हमने चारों कटोरियों में जो है ये बैटर डाल दिया। इसके बाद में एक ढक्कन लगाकर हम इसको जो है बंद करके रखेंगे। यहाँ पर ये जो पानी ख़त्म होगा तब तक हम इसको लगाकर ऐसे ही रखेंगे और उसके बाद में जैसे ही ये पानी ख़त्म हो जाए तब हम इसका ढक्कन हटाकर देखेंगे तो आप देखोगे कि किस तरीके से ये जो हमारे बिस्किट के Cake है वो बनकर तैयार हो गए हैं। और ये देखिए कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। बस ये इनको थोड़ा सा आप नॉर्मल होने के लिए रख दीजिए। उसके बाद में एक प्लेट में आप इसको उल्टा कर दीजिए और थोड़ी ही देर बाद में आप देखोगे कि किस तरीके से ये जो कटोरी है वो अपने आप ही इस Cake को छोड़ देगी। और ये देखिए कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है हमारा ये कटोरी वाला बिस्किट वाला Cake. आप लोगों को आज की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आज के इस वीडियो में इतना ही, मैं चलती हूँ, बाय बाय।